नमस्कार देवियों सज्जनों, स्वागत है आप सभी का बहुत बहुत Cric Crak स्टूडियो में, जहां पे हम चर्चा करने वाले हैं एक शानदार फैंटेसी विटामिन मुकाबले को लेकर, जहां पे आपको मिलेगा एक फैंटेसी का करारा डोज टीम Cric Crak के साथ। चर्चा है India Women बनाम Thailand Women की इस Asia Cup women 2022 के पहले सेमीफाइनल्स मुकाबले को लेकर। और जिससे पहले हम आगे बढ़े और आपको इस फैंटेसी विटामिन दें, उससे पहले वक्त आ चला है मेरे साथी होस्ट और दोस्त चंदन झा का स्वागत करने का। Very warm welcome to you Chandan भाई, और क्या राय है आपकी इस मुकाबले को लेकर?
जी हाँ, बहुत बहुत शुक्रिया आपका सबसे पहले तो आयुष भाई इतने प्यारे से इंट्रोडक्शन के लिए। और नो डाउट कि ये मुकाबला जो है वो काफ़ी कमाल का होने वाला है, because इस मुकाबले में यहाँ पर भारतीय वुमेन्स की टीम नजर आएगी सेमीफाइनल वन में। आ, Indian women Indian men's team ने जरूर यहाँ पे थोड़ा सा निराश किया था एशिया कप में, लेकिन उम्मीद हम यहाँ पर लगाए बैठे हैं इंडियन वुमेन्स से और उम्मीद है कि उस पर वो खरी भी उतरेंगी।
जी बिल्कुल सहमत हूं आपकी बात से यार। तो इस साल का विमेन एशिया कप शुरू हुआ था पहली अक्टूबर 2022 को, सात टीमों ने खेला और अब रह गई है मात्र चार टीम, और कहीं ना कहीं अब इवेंचुअली कुछ दिनों में अगले चंदन भाई चैंपियन टीम में निकल के आने वाली है।
जी बिल्कुल सहमत हूँ आपकी बात से। चलिए स्टेडियम के बारे में आपको बता दूं, यहाँ पर सैलेट इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में ये मुकाबला जो है होने वाला है। वेदर लगभग यहाँ पे क्लाउडी रहने वाला है, बारिश के चांसेस आ सकती हैं। पिच जो है स्पिन को मदद करती है कहीं ना कहीं यहाँ पर, तो स्पिनर्स आपके लिए यहाँ पर बढ़िया किरदार में नजर आएंगी। एवरेज स्कोर इस मैदान का लगभग एक सौ चालीस का।
बिल्कुल यार, और जहां तक अगर हम डायमेंशंस की बात करें यार, तो क्योंकि विमेन क्रिकेट का मुकाबला है, कहीं ना कहीं डायमेंशंस को थोड़ा छोटा किया है ताकि विमेन क्रिकेटर्स को भी यार कुछ बड़े शॉट लगाने का मौका मिले, बड़ी बाउंड्रीज लगाने का मौका मिले, हाई स्कोरिंग एनकाउंटर हमें देखने को मिले, मजा आएगा देखने में उस चीज़ को।
जी बिल्कुल, सीधे लेकर चलते हैं आपको पॉइंट्स टेबल की तरफ। पॉइंट्स टेबल में आपको बता दूं टॉप फोर में India women, Pakistan women, Sri Lanka women और Thailand Women की टीम नजर आई है, जिसमें कि एक नंबर पे यहाँ पे ऑफकोर्स India Women की टीम है और वो जो है यहाँ पे कहीं ना कहीं भिड़ेंगी कल सेमीफाइनल वन के दौरान Thailand Women से, और पाकिस्तान वुमेन भिड़ेंगी श्रीलंका वुमेन से सेमीफाइनल टू के जरिए।
बिल्कुल यार सहमत हूँ आपकी बात से, एक बढ़िया टीम है दोनों ही तरफ नजर आ रही है चंदन भाई। और हालांकि यार इससे पहले जो मुकाबला हुआ था, कहीं ना कहीं भारतीय वुमेन टीम ने Thailand Women को एक करारा जवाब जरूर दिया था, करारी डिफीट दी थी, लेकिन फिर भी यार सेमीफाइनल्स तक थाईलैंड भी पहुंची है, रिस्पेक्टेबल टीम है, बढ़िया काम कर रहे हैं, तो अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए यार यहाँ पे।
जी
और चलिए जिससे पहले फैंटेसी की बात करेंगे यार, तो ऑब्वियसली आपको प्रेडिक्टेड इलेवन बताना जरूरी है, कौन कौन से खिलाड़ी खेल रहे हैं, कौन कौन से खिलाड़ी आपके लिए बढ़िया काम कर सकते हैं, कौन कहाँ बैटिंग कर रहा है, कहाँ बॉलिंग कर रहा है, आपको बताना जरूरी है। तो सीधा आपको लेके चलते हैं India Women की प्रेडिक्टेड प्लेइंग इलेवन की तरफ, आपके स्क्रीन के ऊपर नजर आ रही है आपको।
जी हाँ, अगर हम बात करें यहाँ पर इंडियन वुमेन्स के यहाँ पर प्रोबेबल 11 की, तो यहाँ पर आपको smriti mandhana यहाँ पर ओपन नज, ओपनर नजर आती है, साथ में सफाली वर्मा कहीं ना कहीं काफी कमाल की यहाँ पे जोड़ी है, लेफ्ट राइट कॉम्बिनेशन मेंटेन करती है, बड़े बड़े शॉट्स यहाँ पर जो है लगाते हुए नजर आती है, नो डाउट की बढ़िया काम जो है वो करके दिखाती हुई नजर आती है। वहीं smriti mandhana की बात करूँ तो वो कंसिस्टेंट बल्लेबाज हैं और लगातार यहाँ पर रन बनाती हुई नजर आती हैं, तो अपनी टीम के लिए यहाँ पर बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस भी लेकर आती है, साथ में वो भरोसा कि यस रन वो हर मुकाबले में बनाएंगे यहाँ पर आयुष भाई।
बिल्कुल यार सहमत हूँ आपकी बात से। अब नंबर तीन पे देखना होगा यार, क्योंकि harmanpreet kaur जो कि कप्तान हैं टीम की, वो कहीं ना कहीं चंदन भाई पिछले कुछ मुकाबलों से खेलती नजर नहीं आ रही, क्योंकि लोअर बैक में इंजरी है, स्टिफनेस है उनको। तो अब अगर वो कल खेलती हैं यार तो डेफिनेट है कि सीधा आएंगी वो किरण के चलते। किरण खेल रही थी लोअर डाउन दी ऑर्डर और जिसके चलते मेघना को जो है ऊपर नंबर तीन पे बल्लेबाजी करने का मौका मिल रहा था और जमीमा नंबर चार पे जा रही थी। लेकिन अगर कल हरमनप्रीत वापस आती हैं तो यमीमा रॉड्रिगेज जो हाईएस्ट रन स्कोरर रही है एशिया कप की, वापस नंबर तीन पे आएंगी, हरमन चार पे आएंगी और मेघाना पांच पे और फिर ऋचा घोष उस तरीके से आएंगी। या तो थोड़ा सा बैटिंग ऑर्डर शफल होता नजर आएगा अगर कप्तान की वापसी होती है तो।
जी बिल्कुल वो नज़र आएगा और हरमनप्रीत की वापसी फिर भी मैं चाहूँगा, because अगर आप फाइनल में खेलने वाली हैं तो फिर उससे पहले एक मुकाबला आपको चाहिए, क्योंकि आप चोटिल रही हैं, आपको कहीं ना कहीं एक मुकाबला चाहिए ताकि आप पूरी तरीके से खुल पाएँ और फिर से घुल मिल पाए कहीं ना कहीं। किरण नगवीर है बहुत ज़्यादा यहाँ पे परफॉर्मेंस नहीं दे पाई है, तो नो डाउट कि उन्हीं को रिप्लेस किया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर कहीं ना कहीं मेघाना कमाल की बल्लेबाज, ताबड़तोड़ अंदाज यहाँ पर अपनाती हैं, बड़े शॉट्स लगाने में से परहेज नहीं करती और यही इनकी काबिलियत भी है। ऋचा घोष की बात करूँ, यहाँ पर फिनिश का किरदार यहाँ पर निभाती हुई नजर आती है और बड़े बड़े शॉट्स लगाना इनके लिए यहाँ पर जो है आसान लगता है, क्योंकि पाकिस्तान वुमेन्स के खिलाफ भी जब ऐसा लग रहा था कि भारत हार चुकी है, वहां पे भी एक ओवर में तीन छक्के लगा के मुकाबले को रोमांचक बना दिया था। हालांकि उसमें हार मिली भारतीय वुमेन्स को, लेकिन कमाल की परफॉर्मेंस ऋचा घोष की यहाँ पे।
जी बिल्कुल। उसके बाद ऑलराउंडर सेक्शन में दीप्ति शर्मा यार हाईएस्ट विकेट टेकर इस साल के एशिया कप में दस विकेटें निकाल चुकी हैं, कमाल की गेंदबाजी कर रही हैं, मजा आ रहा है इनकी लिहाजे को देखकर जिस तरीके से इन्होंने अपना फॉर्म पकड़ा है और पिचेस का फायदा उठाया है, तो कोई शक या दो राय नहीं है कि इस अब आखिरी के पड़ाव में ये बहुत क्रूशल प्लेयर निकल के आने वाली हैं। पूजा वत्सराकर मूवमेंट मिलती है, एक्सपीरियंस है इनके पास, अच्छी पेस है और यार ये भी एक की विकेट टेकर भारतीय टीम के लिए। स्नेह राणा, मेघाना सिंह और राजेश्वरी गायकवाड़ यार बहुत ही क्रूशल स्क्वाड भारतीय टीम का। गेंदबाजी का जो स्क्वाड है ना भारत का यार बहुत ही कहीं ना कहीं क्रूशल साबित होता है चंदन भाई, इसमें कोई शक या दो राय नहीं है। बाकी अगर टॉस के बाद दोस्तों कोई भी प्लेइंग इलेवन के अंदर चेंजेस होते हैं वो आपको मिलेंगे टेलीग्राम चैनल के अंदर, जो कि जिसका लिंक जो है Cric Crak का जो टेलीग्राम चैनल है उसका लिंक आपको दिया हुआ है नीचे डिस्क्रिप्शन में और उसके नीचे कमेंट सेक्शन में पिंड भी है, तो ज्वाइन करना ना भूलें। तो चलिए चलते हैं अब यहाँ पे विपक्षी टीम के बारे में बात कर लेते हैं, Thailand Women. यार देखते हैं Thailand Women का स्क्वाड किस प्रकार का नजर आ रहा है। तो शुरुआत करती है यहाँ पे नानापत जो कि विकेट कीपर बल्लेबाज हैं और यार विकेट कीपर हैं, ओपन कर रही हैं, फैंटेसी के लिहाज से तो बहुत क्रूशल प्लेयर निकल के आने वाली हैं। साथ ही साथ उनकी साथी ओपनर चंठम Thailand Women की हाईएस्ट रन स्कोरर अभी तक की इस एशिया कप 2022 की कंसिस्टेंट बल्लेबाजी करी है। साथ ही साथ कप्तान भी बहुत अच्छे फॉर्म में है, चाईवा यार नंबर तीन पे आके बैटिंग कर रही है, एक अच्छा फॉर्म दिखा रही हैं और ये भी फैंटेसी के लिहाजे से काफी बढ़िया प्लेयर हैं। नंबर चार की अगर हम बात करें तो टिपोच आ रही हैं, पांच पे चनीदा, छह पे रोसिनन नजर आ रही हैं, सात पे फनीता, आठ पे नताया और नौ पे उनीचा, दस पे पुठावोंग जो कि हाईएस्ट विकेट टेकर हैं Thailand Women की, आठ विकेटें निकाल चुकी हैं दोस्तों, भूलिएगा मत, आठ विकेटें निकाल चुकी हैं। और last but not the least Nanthita नजर आ रही हैं आपको इस टीम के अंदर। और यार अंत में अगर हम कहीं ना कहीं बात करें यार तो ये सारे खिलाड़ी जो हैं कुछ बहुत की रहने वाले हैं, बहुत ज़्यादा क्रूशल रहने वाले हैं Thailand Women की टीम के लिए, इसके अंदर कोई शक या दो राय नहीं है। तो चलिए फैंटेसी का शो आप लोगों के लिए लेके आए हैं। प्रेडिक्टेड इलेवन के बारे में तो हमने चर्चा कर ही ली, लेकिन अब फैंटेसी टीम भी दिखानी जरूरी है यार सभी दोस्तों को। तो सबसे पहले लेके चलते हैं Grand League कॉम्बिनेशन की तरफ।
बिल्कुल।
आपकी स्क्रीन के ऊपर Grand League का है पहला कॉम्बिनेशन।
जी हाँ, अगर इस पहले कॉम्बिनेशन में यहाँ पर देखेंगे जो कि Grand League का कॉम्बिनेशन आपको नजर आता है, इसमें एज अ विकेट कीपर आपको नजर आएंगी नानापात। जी हाँ, बहुत ही बढ़िया यहाँ पे काम करके ये दिखाती हुई नजर आती हैं। आपको बता दूं कि रिसेंट फॉर्म भी इनका ठीक ठाक रहा है। पिछले मुकाबले में हालांकि बहुत ज्यादा रन नहीं आए थे, लेकिन उससे पहले यानी कि सेकंड लास्ट मुकाबले में इकतालीस रनों की शानदार पारी आई थी। विकेट कीपिंग करती हुई ये नजर आती है, साथ में यहाँ पर जो है बढ़िया बल्लेबाजी भी करती है। तो I think इनको आप फैंटेसी टीम में जरूर यहाँ पर लेंगे, because आपको कहीं ना कहीं ये पता है कि इनकी बल्लेबाजी पक्का है कि आनी ही है। वहीं ऋचा घोष को हमने यहाँ पर नहीं रखा है because वो काफी लेट आती है और भारतीय वुमेन्स की टीम जो है टॉप ऑर्डर ही काम कर जाएगी, ऐसा हमारा मानना है। बहरहाल इसके अलावा बल्लेबाजों में आपको smriti mandhana नजर आती है, आपको नजर आती है शेफाली वर्मा जो कि कप्तान भी है, because Grand League के लिहाजे से ताबड़तोड़ बल्लेबाज हैं और कहीं ना कहीं गेंदबाजी भी एक दो ओवर कर लेती हैं, विकेट्स भी एक दो निकाल जाती है, तो कहीं ना कहीं आपके लिए सबसे बढ़िया चॉइस रहेंगी। इसके अलावा चंठम यहाँ पर जो है थाईलैंड वुमेन्स की टीम से जो कि टॉप स्कोरर रही है यहाँ पर इस एशिया कप में अभी तक यहाँ पे आयुष भाई।
बिल्कुल यार सहमत हूं चंदन भाई आपकी बात से, और कहीं ना कहीं एक मजेदार खिलाड़ी। और शेफाली वर्मा की अगर बात करूं कप्तान चंदन भाई, अगर भारत पहले बैटिंग करता है यार, अगर भारत पहले बैटिंग करता है तो ये बहुत अच्छी कप्तान है, क्योंकि अगर Thailand Women की टीम पहले बैटिंग करती है ना तो मुझे लगता है कि यार फिर जो भारतीय गेंदबाज या ऑलराउंडर हैं वो ज़्यादा बढ़िया रहेंगे, क्योंकि थाईलैंड की टीम मुझे लगता नहीं यार ज़्यादा बड़ा स्कोर लगाएगी यार। तो उस लिहाजे से शेफाली वर्मा Grand League की टीम में कप्तान मुझे तब नजर आ रही है अगर भारत को किसी भी तरीके से पहले बैटिंग करने का मौका मिलता है। आप लोग भी दोस्तों कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आप लोगों के लिए alternate captaincy vice captaincy choices कौन बढ़िया रहेगा, चाहे भारत पहले बैटिंग करे या भारत पहले गेंदबाजी करे। अभी के लिए आप मान लीजिए कि भारत पहले बैटिंग करता है तो हमारी कप्तान शेफाली वर्मा नजर आएंगी। बाकी कुछ भी अगर चेंजेस होते हैं टीम के अंदर वो आपको मिलेंगे हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी है और कमेंट सेक्शन में भी दिया हुआ है। ज्वाइन करना ना भूलें फॉर फाइनल चेंजेस। ऑलराउंडर्स की तरफ अगर हम चले चंदन भाई, दीप्ति शर्मा, लेकिन साथ ही साथ लेडी अजीत अगरकर, पूजा वस्त्राकर विकेटें लगातार निकाल रही हैं, बढ़िया काम कर रही हैं, और साथ ही साथ ओनीचा नजर आ रही हैं Thailand Women की टीम से।
नो डाउट बहुत बढ़िया काम यहाँ पे करके दिखा रही है यहाँ पर पूजा वस्त्राकर अगर हम बात करें, तभी वो वाइस कैप्टन भी है आ, कहीं ना कहीं Grand League के लिहाजे से, because आ, बहुत सारे लोग उन पर शायद उतना भरोसा ना करें, लेकिन जिस तरीके से ये अपने गेंदे की गेंदों के साथ मूवमेंट लेकर आती है वो काफी अच्छी चीज है। ओनिचा की बात करूं, she is a fine allrounder for Thailand women, no doubt कि यार उनको भी आप अपनी टीम में रख सकते हैं। दीप्ति शर्मा के बारे में अगर आपको बताऊं यार तो नो डाउट कि अगर टीम इंडिया की सबसे बेहतरीन ऑलराउंडर वुमेन्स में कोई है तो वो दीप्ति शर्मा है, because छह नंबर पर आके बल्लेबाजी करना, वो भूमिका निभाना फिनिशर की, और एट द सेम टाइम यहां पर गेंदबाजी भी जब करती हैं तो कहीं ना कहीं डेथ में भी गेंदबाजी करती हुई नजर आती है। मतलब 16 से लेकर 20 ओवर के बीच में इनके दो ओवर होते हैं, जबकि ये स्पिनर है तो ऐसा अमूमन आप देखते नहीं है, तेज गेंदबाजों को डेथ में गेंदबाजी करते हुए देखते हैं, लेकिन इनके ऊपर भरोसा इतना है मैनेजमेंट का कि और कप्तान का कि इनको आप डेथ में देखते हैं गेंदबाजी करते हुए।
बिल्कुल चंदन भाई, सहमत हूँ यार आपकी बात से। Last but not the least Rajeshwari Gayakwad, Meghana Singh, Sneh Rana and Phutthavong नजर आ रही हैं। चंदन भाई क्या कहेंगे इन, क्योंकि ये भारत की तीन गेंदबाज अच्छी विकेट टेकर हैं और पुठावोंग Thailand Women की हाईएस्ट विकेट टेकर है, आठ विकेटें अभी तक निकाल चुकी हैं।
बिल्कुल बिल्कुल कमाल की परफॉर्मेंस यहाँ पर पुटावोंग ने करके दिखाया और I think यहाँ पर इनसे बच के रहना पड़ेगा भारतीय बल्लेबाजों को, इतने हल्के में ना ले। आपने भले ही यहाँ पर बड़ा अच्छा परफॉर्मेंस दिया था, कहीं ना कहीं वहाँ पे आप चेस भी मात्र अड़तीस ही कर रहे थे क्योंकि सैंतीस पे सिमट गई थी टीम, लेकिन अगर यहाँ पे कहीं बड़ा स्कोर का चेस करना पड़ जाए या फिर पहले बल्लेबाजी आप कर रही हो तो इस गेंदबाज से आप बच के रहे। पुटावोंग के पास वो काबिलियत है कि आपको थोड़ा सा समस्याओं में डाल सकते हैं, अदरवाइज भारतीय जो है गेंदबाज वो सारे यहाँ पर बढ़िया और वो आपको पॉइंट्स दिलाते हुए नजर आएंगे, because अगर भारतीय गेंदबाजी पहले आती है तो कहीं ना कहीं ये तो पक्की बात है कि थाईलैंड की टीम ऑल आउट होगी।
सहमत हूं बिल्कुल यार, सौ प्रतिशत सहमत हूं। और चलिए बिना वक्त को ज्यादा जाया करे चलते हैं स्मॉल लीग की टीम की तरफ। यार ग्रैंड लीग तो बता दिया, स्मॉल लीग की टीम की तरफ भी चलते हैं। And for any final changes दोस्तों आपको जुड़ना है हमारे टेलीग्राम चैनल पे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है और टेलीग्राम का वो जो लिंक है वो कमेंट सेक्शन में पिंड भी है यार। साथ ही साथ चंदन भाई स्मॉल लीग की टीम के बारे में क्या बताना चाहेंगे सभी दर्शकों को?
देखिए स्मॉल लीग की टीम में भी ऑफ कोर्स
यार देखिए ऋचा घोष तो कहीं नजर नहीं आ रही यार, because वो बहुत ही ज्यादा lower down the order batting कर रही हैं।
जी बिल्कुल, और भारत की ऐसी बल्लेबाजी है ना टॉप ऑर्डर, और जिस तरीके से फॉर्म में है ना, आ, कहीं ना कहीं आप नंबर एक दो तो आप देख ही रहे फॉर्म में, यमीमा भी बहुत ही अच्छे फॉर्म में यहाँ पे कहीं ना कहीं, तो रॉड्रिक्स के पास भी फॉर्म है, हरमनप्रीत खेलती है तो वो भी आ, जो है बढ़िया काम करके दिखाएंगी। तो I don't think कि यहाँ पर बहुत बड़ा स्कोर बनाएगी थाईलैंड की टीम, तो आपको मौका नहीं मिलेगा रिचा को खिलाने का। तो इसलिए यहाँ पर ऑफकोर्स नानापात ही आपको नजर आ रही है विकेट कीपर स्मॉल लीग में भी। वहीं अगर हम बात करें यहाँ पर बल्लेबाजों में तो smriti mandhana, इसके अलावा जमीमा रॉड्रिक्स जो कि भारतीय टीम के लिए यहाँ पर टॉप स्कोरर रही है इस एशिया कप में। वहीं सैफाली वर्मा भी आपको टीम में नजर आ रही है because ताबड़तोड़ अंदाज ये दिखा सकती हैं। चंठम नजर आएंगी थाईलैंड वुमेन्स की टीम से because top scorer है यहाँ पे कहीं ना कहीं, साथ में ओपन भी करती हुई नजर आती है यहाँ पे नानापात के साथ। तो ये यहाँ पर बैटिंग ऑर्डर I think सही है। ऑलराउंडर्स के बारे में क्या कहना चाहेंगे आयुष भाई?
जी बिल्कुल, दीप्ति शर्मा कप्तान नजर आ रही हैं, जैसे कि हम बार बार चर्चा कर रहे हैं। दीप्ति शर्मा यार एक शानदार खिलाड़ी हैं, लेकिन क्योंकि यार अगेन वही वाली बात आ जाती है कि पहले बैटिंग कौन करेगा, और अगर भारतीय टीम पहले बैटिंग करती है तो मैं कहीं ना कहीं यमीमा रॉड्रिग्स को कप्तान बताऊं बनाना चाहूंगा। बट अगर भारत पहले गेंदबाजी करता है, दीप्ति शर्मा इज परफेक्ट. आपकी दोस्तों उस बारे में क्या राय है जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा, क्योंकि अगर स्मॉल लीग के लिहाज से if India batting first तो पूरे बीस ओवर चलने वाले हैं तो मैं चाहूंगा जमीमा रॉड्रिग्स को कप्तान बनाया जाए। साथ ही साथ पूजा वस्त्राकर और यहाँ पे Thailand Women की भी आपको एक और यहाँ पे शानदार ऑलराउंडर नजर आ रही है, नाम है ओनीचा। उसके बाद राजेश्वरी गायकवाड़, स्नेह राणा, और वही यार अगर भारत पहले बैटिंग करता है then Jemimah Rodrigues as captain and Deepti Sharma as vice captain. यहाँ पे हालांकि आपको स्नेह राणा इस समय उप कप्तान नजर आ रही हैं और साथ ही साथ अगर हम बात करें तो पुठा वोंग नजर आ रही हैं। क्या कहेंगे चंदन भाई इस चीज को लेकर?
जी बिल्कुल, मैं तो यहाँ पर सहमत हूँ यहाँ पे, क्योंकि अगर आप सेफ जा रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप सेफ गेंदबाजों के साथ भी जाएंगे और स्नेह राणा वो सेफ गेंदबाज हैं बिकॉज वो बल्लेबाजी भी आपको दे देती हैं और कहीं ना कहीं गेंदबाजी तो लाजवाब फॉर्म में है, तीन तीन विकेटें ये निकाली हैं इस सीरीज में, तो नो डाउट की है उनके पास काबिलियत है। साथ में यहाँ पर ऑफकोर्स राजेश्वरी गायकवाड़ कंसिस्टेंट रही है यहाँ पर भारतीय गेंदबाजी में और जैसा कि मैंने आपको बताया था शुरुआत में ही कि स्पिनिंग ट्रैक है, यहाँ पर स्पिन को मदद मिलती है, तो राजेश्वरी गायकवाड़, स्नेह राणा, दीप्ति शर्मा, इन सब का किरदार अपने आप बढ़ जाता है कहीं ना कहीं। पुठावोंग आठ विकेटें, बिल्कुल यहाँ पर कमाल की परफॉर्मेंस यहाँ पर थाईलैंड वुमेन्स के लिए।
एब्सोल्युटली दोस्तों, तो ये थी हमारी ग्रैंड लीग की टीम और स्मॉल लीग की team. For any final updates आपको ज्वाइन करना है हमारे टेलीग्राम चैनल को, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है और साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में भी पिंड है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। उम्मीद करता हूं आपने ध्यान से वीडियो देखी होगी, जंप ना करना यार इस वीडियो को, अगर आपने पूरा देखा होगा तभी आपको प्रॉपर जानकारी मिली होगी। और इसी तरीके के फैंटेसी विटामिन के लिए बने रहें टीम Cric Crak के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, स्टे सेफ, स्टे हेल्दी। बहुत बहुत शुक्रिया।